अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं Syed Ali Academy और आज की इस वीडियो के अंदर हम टॉपिक का डिस्कस करने वाले वो है हमारे पास structure of the skeletal muscle, के स्केलेटल मसल्स किस तरह से होती हैं। तो इस टॉपिक को शुरू करने से पहले मैं आपको लेकर जाऊंगा एक थ्री डी वीडियो की तरफ। थ्री डी वीडियो को समझने के बाद हम इसकी बुक रीडिंग को वापसी आएंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, अब हम इस मसल के स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन करते हैं डिटेल के अंदर कि किस तरह से स्ट्रक्चर होगा। इंशाल्लाह थ्री डी में आपको ज़्यादा अच्छी तरह से समझ आ जाएगा और कोई भी डाउट्स फिर नहीं रहेंगे। सबसे पहले तो ये देखें, बोन है हमारे पास और ये मसल मौजूद है। हमें मालूम है कि बोन और मसल्स आपस में कनेक्टेड तो होते हैं, लेकिन उन्हें कनेक्ट करता है बीच में मौजूद टेंडोन। ये टेंडोन है जो कि बोन को मसल के साथ जोड़ेगा। तो बोन और मसल आपस में टेंडोन के जरिए से कनेक्टेड होते हैं। फिर अगर मसल की बात करें तो मसल के ऊपर सबसे ऊपर जो लेयर मौजूद होती है उसे एपीमाइसियम कहा जाता है और मसल के अंदर एक अंदर लेयर मौजूद होती है जिसे पेरीमाइसियम कहा जाता है। तो एक एपीमाइसियम और दूसरा पेरीमाइसियम। इस पेरीमाइसियम के अंदर कुछ और स्ट्रक्चर्स हमें नजर आते हैं जिन्हें फेसिकल्स कहा जाता है। अगर हम देखेंगे तो कई ज़्यादा हमें स्ट्रक्चर्स नजर आते हैं फेसिकल्स के। उन फेसिकल्स में से फिर कुछ और स्ट्रक्चर्स निकलते हैं। मिसाल के तौर पर हमारे पास ये एक फेसिकल है, ये दूसरा फेसिकल है। इस फेसिकल को अगर हम बाहर निकालेंगे और फेसिकल को हम देखेंगे, ये हमारे पास फेसिकल का स्ट्रक्चर बाहर आ गया। इस फेसिकल्स में से कुछ और टुकड़े निकल रहे हैं, ये वाले। ये जो टुकड़े इस फेसिकल में से निकलते हैं इन्हें मसल फाइबर्स कहा जाता है। ये मसल फाइबर्स दरअसल मसल्स के सेल्स होते हैं। तो शुरू से समझे, ये हमारे पास फेसिकल, फेसिकल को हमने जब निकाला बाहर की तरफ तो फेसिकल में से हमने एक तार निकाली। मिसाल फेसिकल के अंदर कई सारे छोटे छोटे धागे मौजूद हैं, ये कई सारे छोटे उसमें धागे मौजूद हैं। हमने सिर्फ ये एक धागा उस फेसिकल में से लिया। इस एक धागे को हम मसल का सेल कह रहे हैं, जिसकी आउटर लेयर जो होती है, आउटर मेम्ब्रेन जो होती है, वो सरकोलीमा कहलवाती है। फिर इसे हमने मसल फाइबर को जब हमने लिया, मसल सेल को जब हमने लिया, तो मसल सेल के अंदर फिर हमें और छोटे से हिस्से नजर आ रहे हैं, ये बारीक से छोटे से हिस्से। इन छोटे हिस्सों को मायोफाइब्रिल्स कहा जाता है। तो समझे, मायोफाइब्रिल्स मसल सेल में होती हैं और मसल सेल्स जब साथ में जुड़े होते हैं तो उन्हें फेसिकल्स कहा जाता है और उस पूरे हिस्से को मसल बंडल कहा जाता है। तो ये हमारे पास मसल, इसमें से निकला मसल बंडल। इस मसल बंडल में से ये जो टुकड़ा निकल रहा है ये हमारे पास मसल फाइबर है। इस मसल फाइबर के अंदर कुछ स्ट्रक्चर्स मौजूद होंगे। वो मसल फाइबर के अंदर जो स्ट्रक्चर्स ये मौजूद हैं ये हमारे पास है मायोफाइब्रिल्स। और फिर मायोफाइब्रिल जो है वो प्रोटीन्स का बना होता है। इस मायोफाइब्रिल में हमें कौन से प्रोटीन नजर आते हैं? इस मायोफाइब्रिल में अगर आप देखेंगे रेड कलर से जो प्रोटीन नजर आ रहा है वो है एक्टिन, और उसके साथ में जो दूसरा प्रोटीन नजर आ रहा है वो है हमारे पास मायोसिन। तो मायोफाइब्रिल इन प्रोटीन का बना हुआ स्ट्रक्चर होता है।
तो डियर स्टूडेंट्स, थ्री वीडियो को देखने के बाद अब हम जिक्र करते हैं वही चीज़ें जो उस वीडियो में बयान की गई थी। तो लिखा हुआ है a muscle is compose of thousands of muscle fibres. Muscles के अंदर मसल फाइबर्स मौजूद होती हैं, लेकिन ये मसल फाइबर्स जब साथ में जुड़ी हुई होती है तो इसे मसल बंडल कहा जाता है। तो मसल बंडल्स जो हैं वो मौजूद हैं और उस मसल बंडल के अंदर मसल फाइबर्स मौजूद होंगी। मज़ीद लिखा हुआ है the overall muscle organ is surrounded by a membrane called epimysium. Muscle के ऊपर जो सबसे ऊपर वाली मेम्ब्रेन वो एपीमाइसियम। मज़ीद लिखा हुआ है muscle fibres is gathered inside the epimysium in a many groups. Muscle fibres group से मौजूद होते हैं जिसे हम मसल बंडल कह रहे होते हैं, या मज़ीद लिखा हुआ है each group is called fascicle, या जिसे फेसिकल कहा जाता है, मसल बंडल या fascicle. Surrounded by a membrane called perimysium. जो उस फेसिकल के ऊपर मसल बंडल के ऊपर लेयर मौजूद होगी उसे पेरीमाइसियम कहा जाएगा। Inside each fascicle a muscle fibre is enveloped. हमने जैसे कहा था कि फेसिकल ग्रुप होता है मसल फाइबर्स का, और मसल फाइबर्स के ऊपर जो लेयर मौजूद होती है उसे एंडोमाइसियम कहा जाता है, जो कि कोलेजन की बनी हुई होती है। इस तस्वीर को देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा, जैसे हमारे पास सबसे पहले जो हमारे पास मसल मौजूद है, इस मसल की जो सबसे ऊपर वाली लेयर मौजूद है वो है हमारे पास एपीमाइसियम। इस एपीमाइसियम के अंदर आप देखेंगे तो कई सारे हमारे पास स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं। ये वाले, ये जो स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं ये हमारे पास कहलवाते हैं फेसिकल्स। इन फेसिकल्स को अगर हम देखेंगे, एक अलग फेसिकल को निकाल करके, ये हमने एक फेसिकल निकाला हुआ है, इस एक फेसिकल को देखेंगे तो इस एक फेसिकल में से कई सारे छोटे छोटे ये स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं। ये जो छोटे से स्ट्रक्चर्स हैं इन्हें मसल फाइबर्स कहा जाता है। तो ये हमारे पास एक मसल फाइबर आ गया। इस मसल फाइबर में भी कई सारे छोटे से स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं, ये छोटे से स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं। इन्हें निकालेंगे तो ये कहलवाता है मायोफाइब्रिल। उसके अलावा अगर हम बात करेंगे इनकी लेयर्स के बारे में, तो हमारे पास जो फेसिकल होता है, इस फेसिकल के ऊपर जो लेयर मौजूद होती है हमारे पास वो कहलवाती है हमारे पास पेरीमाइसियम, और उसके अलावा एपीमाइसियम जो मसल की लेयर होती है, फिर उसके अंदर वाली पेरीमाइसियम, और एक और अंदर लेयर मौजूद होती है वो कहलवाती है हमारे पास एंडोमाइसियम। लेकिन जो ये मसल फाइबर है इसकी जो लेयर होगी वो कहलवाएगी सरकोलिमा। फिर इसके अंदर कुछ और छोटे से स्ट्रक्चर्स मौजूद होंगे जो कि माइक्रोफाइब्रस कहलवाएंगे, जो कि प्रोटीन के बने होते हैं एक्टिन और मायोसिन के।
उसके अलावा अगर हम मसल्स का बात करें तो लिखा हुआ है skeletal muscles have numerous supply of blood vessels. तो skeletal मसल्स के पास कई सारी ब्लड वेसल्स आती हैं जो कि ब्लड को लेकर पहुंचेंगी और उसके अलावा नर्व्स भी पहुंचती हैं। नर्व्स जब skeletal मसल्स के साथ जुड़ी होंगी तो लिखा हुआ है nerves are connected with muscles by neurons which initiate the mechanism of movement in muscles. तो जो न्यूरॉन्स हैं वो मसल्स के साथ जुड़े हुए हैं और न्यूरॉन का काम ये होगा कि नर्वस सिस्टम से कमांड आएगी, दिमाग से कमांड आएगी मसल्स की मूवमेंट कराने की, तो फिर ये न्यूरॉन्स उसमें हेल्प करेंगे। तो जो न्यूरॉन्स मसल्स की मूवमेंट कराते हैं वो मोटर न्यूरॉन्स हमारे पास कहलवाते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के लिए बस इतना था। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।